आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 1996 में रिलीज़ हुई एक एक्शन ड्रामा मूवी जिसका नाम है bambai ka babu. इस फिल्म की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं saif Ali khan, atul agnihotri, kajol, vaishnavi, Dalip Tahil, विश्वजीत प्रधान, सईद जाफरी, रीमा लागू, विजू खोटे और मुश्ताक खान। इसके अलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है इकबाल राज ने और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है विक्रम भट्ट ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं रवि बचानी और गुल अडवाणी। अब बात करें फिल्म की कहानी के बारे में तो ये कहानी है विक्की यानी saif Ali khan की, जो एक छोटे से गांव से मुंबई आता है और वो बड़ा आदमी बनना चाहता है और उसका कॉन्फिडेंस, पर्सनालिटी और किस्मत की बदौलत वो अपने मकसद की पहली सीढ़ी चढ़ जाता है, यानी उसे काम मिल जाता है और वो politician plus criminal master ji यानी दलीप ताहिल के साथ काम शुरू कर देता है। और शुरू में मास्टर जी विक्की को छोटे मोटे काम देते हैं और वो अपने काम से सभी का दिल जीत लेता है और थोड़े अरसे के बाद वो bambai ka babu बन जाता है। फिर एक दिन विक्की को मास्टर जी के दुश्मन जया शेट्टी यानी विश्वजीत प्रधान को पकड़ने का टास्क मिलता है, जो विक्की बासानी कर लेता है। मगर कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब जया को ख़त्म करने के बजाय उससे दोस्ती का हाथ बढ़ाया जाता है और इस दोस्ती का असल मकसद होता है मास्टर जी और जया शेट्टी मिलकर शहर में गैंग वॉर्स और दंगे फसाद करवाएंगे, जो मास्टर जी को इलेक्शन में जीतने के लिए काम आएंगे। और ये प्लान जब विक्की को पता चलता है तो वो उनके खिलाफ हो जाता है। अब इसके आगे फिल्म की कहानी क्या रहती है इसका पता आप फिल्म देखकर लगा सकते हैं। अब बात करें फिल्म की डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले की तो ये मूवी डायरेक्शन वाइज बिल्कुल परफेक्ट है और इस कहानी की इससे बेहतर डायरेक्शन शायद ही हो पाती। और इस तारीफ़ के हकदार हैं डायरेक्टर विक्रम भट्ट। और इस फिल्म का स्क्रीन प्ले भी अच्छे से लिखा गया है जो ऑडियंस को एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस देता है और ऑडियंस को कहानी से भी टोटली कनेक्ट कर लेता है। डायलॉग्स की बात करें तो फिल्म में हमें दमदार डायलॉग्स भी सुनने को मिलते हैं और साथ ही साथ ठीक ठाक एक्शन सीक्वेंसेस भी देखने को मिलते हैं। म्यूज़िक की बात करें तो फिल्म का म्यूज़िक भी काफ़ी अच्छा है और रिलीज़ के वक्त ऑडियंस ने भी इस फिल्म का साउंड ट्रैक पसंद किया था। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो saif Ali khan ने इस फिल्म में कमाल की एक्टिंग की है और उन्होंने विक्की के किरदार को इतनी खूबसूरती से निभाया है कि जैसे ये रोल सिर्फ उन्हीं के लिए ही बना हो। और उन्होंने अपनी काबिलियत से इस रोल को काफ़ी इम्पैक्टफुल बनाया और अपने कैरियर की one of the finest performance दी। और atul agnihotri ने भी अच्छा काम किया और उनका किरदार भी काफ़ी इम्पैक्टफुल रहा। दलीप ताहिल की बात करें तो उनकी परफॉर्मेंस भी काबिल तारीफ़ रही और इसके अलावा kajol और फिल्म की बाकी कास्ट ने भी डिसेंट परफॉर्मेंस दी है। ओवरऑल देखा जाए तो bambai ka babu एक वेल स्क्रिप्टेड और वेल डायरेक्टेड मूवी है जिसमें फुल एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस मिलता है। तो दोस्तों, bambai ka babu मूवी मैं आप सबको रेकमेंड करूंगा, आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा।